तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है हम लोग के पास, a man buys a cycle for fourteen hundred rupees and sell it at a loss of fifteen percent, what is the selling price of the cycle. तो सबसे पहले तो ये देखना है फिफ्टीन परसेंट क्या हो रहा है, यहाँ पर लॉस हो रहा है, फिफ्टीन परसेंट लॉस है, ठीक है। चलिए, तो फिफ्टीन परसेंट लॉस हो रहा है तो फिफ्टीन परसेंट को पहले हम लोग किसमें लिख देंगे, फ्रैक्शन में लिख देंगे, फिफ्टीन बाय हंड्रेड, और ये हो गया three by twenty, three by twenty हो गया, ट्वेंटी। इसका मतलब ये नीचे वाला जो ट्वेंटी है ये क्या है, कॉस्ट प्राइस है, और ये क्या है, लॉस है, ये आपका लॉस है। यहाँ लिखिए सीपी आपका पता है ट्वेंटी, और सीपी पे कितना का लॉस हुआ है, थ्री रुपीज़ लॉस हुआ है, तो यहाँ एसपी कितना हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा, ठीक है। सीपी है ट्वेंटी, एसपी है सेवनटीन। अब देखिए, अब बोल रहा है मैन बाइज अ साइकिल, मतलब ये जो सीपी दिया हुआ है कॉस्ट प्राइस, हम लोग देख रहे हैं कॉस्ट प्राइस हम लोग का यहाँ पर कितना है, ट्वेंटी यूनिट है, और यहाँ पर कॉस्ट प्राइस कितना है, फोर्टीन हंड्रेड यूनिट है। इसका मतलब क्या है, सीपी तो सेम होगा, इसका मतलब है ट्वेंटी यूनिट का जो वैल्यू है आपका, ट्वेंटी यूनिट का वैल्यू कितना है, फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। तो वन यूनिट का वैल्यू कितना होगा, वन यूनिट का वैल्यू हो जाएगा fourteen hundred by twenty, cancel करेंगे ये हो जाएगा सेवेंटी। वन यूनिट का वैल्यू सेवेंटी रुपीज़, तो एसपी का कितना यूनिट है, एसपी सेवेंटीन यूनिट है, तो सेवनटीन यूनिट का अगर वैल्यू निकालना है तो सेवनटीन इंटू सेवन कर सेवेंटी करना पड़ेगा। एसपी है सेवनटीन यूनिट, तो सेवनटीन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, सेवनटीन इंटू सेवेंटी, तो सेवेंटी इंटू सेवेंटी कर देंगे और ये वैल्यू हो जाएगा आपका hundred and ninety, one one nine zero rupees. ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। तो what is the selling price of the cycle, इतना। और अगर आप इसको बेसिक से बनाने जाओ तो सेलिंग प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस इक्वल टू होता है hundred plus loss, hundred minus loss percent, loss percent by hundred into S P, यही तो लगाते हो फॉर्मूला, ठीक है। तो इतना नहीं करके हम लोग सिंपल इसको इस तरह से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास सेकंड क्वेश्चन है, on selling article for rupees six fifty one there is a loss of seven percent. तो सबसे पहले ये हम लोग का क्या दिया हुआ है, ये हम लोग का है सेलिंग प्राइस, एसपी है, लॉस कितना है सेवन परसेंट। तो सेवन परसेंट मतलब क्या, सेवन बाय हंड्रेड, मतलब आपका अगर सीपी हंड्रेड हो तो एसपी कितना होना चाहिए, hundred minus seven, S P hundred minus seven, क्योंकि लॉस है, तो ये हो जाएगा नाइन्टी थ्री। अब क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है एसपी कितना है हम लोग का, सिक्स फिफ्टी वन है, एसपी कितना है सिक्स फिफ्टी वन, मतलब नाइन्टी थ्री यूनिट का जो वैल्यू है ये है आपका सिक्स फिफ्टी वन। तो वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, six fifty one divide by ninety three, और डिवाइड कर दोगे ये सेवन से कैंसिल हो जाएगा, ये सेवन से कैंसिल हो जाएगा, तो सेवन से कैंसिल हो गया, वन यूनिट का वैल्यू आ गया आपके पास सेवन, वन यूनिट का वैल्यू आ गया सेवन। तो हम लोग देख रहे हैं कॉस्ट प्राइस कितना है, हंड्रेड यूनिट है, तो वन यूनिट का वैल्यू अगर सेवन हो तो हंड्रेड यूनिट का वैल्यू कितना होगा, hundred into seven means seven hundred rupees, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक प्रॉब्लम था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग के पास, Pooja want to sell a watch at a profit of twenty percent, ठीक है। पूजा ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर कोई घड़ी को बेचना चाहती है, ठीक है, बेच लिया। She bought it at ten percent less, दस परसेंट लेस में अगर खरीदे, and sold it thirty rupees less, और तीस रुपये कम में बेचे, ठीक है, तीस रुपये कम में बेचे, तो बोल रहा है कि but still she gain twenty percent, इसके बाद भी ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट वो कमा लेती है। Find the cost price of the watch. तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर सी पी, यहाँ एस पी, ठीक है, at a profit of twenty rupees, तो मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़ अगर कॉस्ट प्राइस है, ट्वेंटी रुपीज़ मतलब ट्वेंटी परसेंट मतलब क्या, twenty by hundred, cost price अगर हंड्रेड है, इसे मैं कट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आगे ये इसको सॉल्व करने में ज़्यादा ईजी हो, ठीक है। अगर मैं कट कर दूंगा यहीं पर भी वन बाय फाइव अगर लिख दूँ तो फिर फाइव का टेन परसेंट निकालने में प्रॉब्लम होगा, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। तो हंड्रेड रुपीज़ कॉस्ट प्राइस है और प्रॉफिट करना चाहती है ट्वेंटी परसेंट, मतलब ये हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा, hundred plus twenty hundred twenty, ये ऊपर वाला प्रॉफिट है, नीचे वाला सी पी है, ये नीचे वाला आपका सी पी है, ये सी पी है ना, और ये प्रॉफिट है, तो सेलिंग प्राइस हंड्रेड ट्वेंटी हो गया। अब बोल रहा है, अब क्वेश्चन में बोल रहा है कि टेन परसेंट लेस पे अगर खरीदे, पहले तो एक सौ रुपया में खरीदी थी, अगर टेन परसेंट लेस मतलब हंड्रेड का टेन परसेंट लेस कितना होगा, दस रुपया, हंड्रेड का टेन परसेंट कितना होगा, दस रुपया, मतलब यहाँ से माइनस टेन रुपीज़ करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब ये नाइन्टी रुपीज़ में खरीद रही है, ठीक है, and sold it at thirty rupees less, thirty rupees less मतलब पहले तो एक सौ बीस में बेच रही थी, लेकिन अब तीस रुपया कम में अगर बेचे, अगर तीस रुपये कम में बेचे, she still gain twenty percent, twenty percent gain करती है। ट्वेंटी परसेंट गेन का मतलब क्या है, ट्वेंटी परसेंट गेन का मतलब है कि हंड्रेड का चीज़ में हंड्रेड ट्वेंटी उसे मिलेगा, ठीक है, हंड्रेड का चीज़ में हंड्रेड ट्वेंटी मिलेगा, मतलब ये हो जाएगा आपका, ठीक है। तो गेन करिए ट्वेंटी रुपीज़, मतलब हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी होगा, तो इतना नहीं करके हम लोग अगर नाइन्टी में ही तो ट्वेंटी परसेंट गेन कर रही है, नाइन्टी में ट्वेंटी परसेंट अगर गेन कर रही है, मतलब आपका सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, सेलिंग प्राइस जो होगा ninety into one twenty by hundred, यही तो होगा जो फॉर्मूला था। फॉर्मूला का बेसिस पे इसको बनाएंगे तो ज़्यादा इजी होगा। सेलिंग प्राइस इक्वल टू क्या होता है, hundred plus gain percent by hundred into C P, यही तो फॉर्मूला में होता था। तो वही क्या, सी पी नाइन्टी है, हंड्रेड प्लस गेन परसेंट मतलब hundred twenty, hundred plus twenty, बाय हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ से zero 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 cancel हो गया, ट्वेल्व नाइन ज़ीरो हंड्रेड एंड एट, हंड्रेड एंड एट। अब देखिए अब क्या बोला है, पहले तो ये वन ट्वेंटी पे बेच रहा था, अब बेच रहा है हंड्रेड एंड एट पे, मतलब ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस क्या है, हंड्रेड एट से हंड्रेड ट्वेंटी का जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितना है, दोनों को माइनस कर देंगे तो कितना डिफरेंस आएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेल्व, ठीक है, वन। तो ट्वेल्व रेशियो जो है, ट्वेल्व यूनिट का वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है थर्टी रुपीज़, तो वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, थर्टी बाय ट्वेल्व, ये फाइव बाय टू हो गया। फाइव बाय टू निकालना क्या था, cost price of the watch. Cost price कितना है, हंड्रेड है, कॉस्ट प्राइस कितना है, हंड्रेड है, तो हंड्रेड यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, हंड्रेड यूनिट का वैल्यू हो जाएगा hundred into five by two, मतलब ये फिफ्टी और ये two fifty rupees, two fifty rupees आपका आंसर आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग के पास, if a banana are bought at the rate of four for a rupee, how many must be sold for a rupee to gain thirty three one by three percent for a rupee. अच्छा, इन दोनों को जानना जरूरी है, ठीक है। फोर फॉर ए रुपी का बोलने का मतलब है कि वन रुपीज़ में आपको फोर बनाना मिल रहा है, फोर बनाना आपको वन रुपी में मिल रहा है, ठीक है। तो वन बनाना का कॉस्ट कितना होगा, वन बनाना का कॉस्ट होगा वन बाय फोर रुपी, यही होगा। इसको रखते हैं साइड में और इधर देखते हैं thirty three one by three percent gain, thirty three one by three का मतलब कितना होता है, thirty three one by three मतलब thirty three into three ninety nine और plus one hundred upon three, और परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय हंड्रेड, तो हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल, ये वन बाई थ्री हो गया। मतलब आपका कॉस्ट प्राइस अगर थ्री है, गेन कर रहा है मतलब प्लस वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। एक बनाना का कॉस्ट वन बाई फोर है, तो यहाँ पर कितना बनाना है, यहाँ पर थ्री है, तो थ्री बनाना का कॉस्ट कितना हो जाएगा, थ्री बाय फोर हो जाएगा। सेलिंग प्राइस में कितना है, फोर है, तो फोर बनाना का कॉस्ट कितना हो जाएगा, four into three by four, four four cancel और ये थ्री रुपी। तो एक बनाना का कॉस्ट कितना हो गया, थ्री रुपी, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग के पास, by selling an article for rupees four fifty I loss twenty percent, ठीक है। किसी आर्टिकल को अगर मैं फोर फिफ्टी पर सेल करूं, मतलब ये सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, आई लॉस ट्वेंटी परसेंट, मैं ट्वेंटी परसेंट लॉस करता हूँ, तो बोल रहा है what price should I sell it to gain twenty percent, किस प्राइस पे मैं इसे बेचूँ कि मुझे ट्वेंटी परसेंट क्या हो, प्रॉफिट हो, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर लॉस हो रहा है। कब हो रहा है ट्वेंटी परसेंट लॉस? जब मैं इसे चार सौ पचास में बेच रहा हूँ। ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू मैंने बताया था, ट्वेंटी परसेंट मतलब होता है आपका वन बाय फाइव, मतलब आपका कॉस्ट प्राइस है फाइव और सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लॉस हो रहा है तो लॉस हो रहा है तो माइनस करना है, फाइव माइनस वन ये फोर हो जाएगा। अब ये जो फोर फिफ्टी है ये क्या है, फोर फिफ्टी जो है ये आपका सेलिंग दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस दिया हुआ, और सेलिंग प्राइस कितना है, फोर है, तो four is equal to four unit कितना, ठीक है, तो फोर यूनिट का वैल्यू फोर फिफ्टी है तो वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, फोर फिफ्टी बाय फोर हो जाएगा। इसे मैं ऐसे ही रखता हूँ और यहाँ मैं कॉस्ट प्राइस लिख लेता हूँ। कॉस्ट प्राइस का वैल्यू था फाइव यूनिट, तो फाइव यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, four fif five into four fifty by four. One unit का वैल्यू इतना है तो फाइव यूनिट का वैल्यू ये निकल गया हम लोग का सी पी। अब बोल रहा है कि मैं इसे किस प्राइस पे बेचूँ कि गेन हो जाए ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट मतलब फाइव से सिक्स, ट्वेंटी परसेंट फाइव से सिक्स। अब यहाँ गेन हो रहा है, ये सी पी है, ये एस पी। अब ये जो फाइव है ये तो हमें पता है ये फाइव यूनिट किसका इक्वल है, फोर फिफ्टी बाई फोर का इक्वल है, तो फाइव जो यूनिट है ये इक्वल है आपका five into four fifty by four का। तो यहाँ से कैंसिल हो गया, वन यूनिट का वैल्यू आ गया आपका four fifty by four. One unit का value four fifty by four आ गया, तो सिक्स यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, six into four fifty by four, तो टू और ये थ्री और टू टू फाइव, तो सिक्स सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपका आंसर, ठीक है, समझ में आया। तो देखिए कितना इजीली हम लोग रेशियो मेथड लगा के profit and loss के प्रॉब्लम को, कोई भी टिपिकल से टिपिकल प्रॉब्लम हो उसको हम लोग इजीली बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी अगर डाउट हो तो टेलीग्राम लिंक हम लोग के चैनल के नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पर जाके अपने डाउट्स पूछ सकते हो। Okay, thank you.